तो नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे PI Industries Limited company के बारे में। Company इंडिया की एक लीडिंग एग्रोकेमिकल्स की Company है। Company काफ़ी अच्छे प्रोडक्ट्स होल्ड करती है और साथ-साथ डोमेस्टिक मार्केट में काफ़ी अच्छा होल्ड है और एक्सपोर्ट में भी काफ़ी अच्छे से Company यहाँ पे काम कर रही है। और आज की इस वीडियो में इसी Company का Fundamental Analysis करेंगे और देखेंगे कि एज एन इन्वेस्टर आज की डेट में क्या हमें अपना पैसा इस Company में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं, और उसके साथ साथ हम Company के फाइनेंशियल्स भी चेक करेंगे कि आज की डेट में Company के रिवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं, और फिर उसके बाद हम Company की वैल्यूएशन करेंगे कि आज की डेट में ये Company हमें किस प्राइस में मिल रही है, कि क्या Company अंडर वैल्यूड है या फिर एक ओवर वैल्यूड Company है। तो जैसे मैंने बात की, PI Industries Limited company India की एक लीडिंग एग्रोकेमिकल्स की Company है और मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से अपने सेक्टर की सबसे बड़ी Company है। अगर बात करें Company के प्रोडक्ट प्रोफाइल की, तो Company काफ़ी वाइड रेंज रखती है अपने प्रोडक्ट्स की। Company जो बिजनेस करती है उसका जो बिजनेस मॉडल है वो मेनली दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है। पहला है एक्टिव इंग्रेडिएंट्स एंड इंटरमीडिएट्स, यहाँ से Company को 76% रेवेन्यू आता है, और दूसरा है सेल ऑफ फॉर्मुलेशंस, यहाँ से Company को 23% रेवेन्यू आता है। तो दो कैटेगरी में Company मेनली काम करती है। अगर हम जैसे बात की Company के प्रोडक्ट प्रोफाइल की, तो Company के पास में जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें इंसेक्टिसाइड्स हैं, फंगिसाइड्स हैं, हर्बिसाइड्स हैं और स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स हैं जो ओवर the globe सारे फार्मर्स अपने फार्मिंग की एक्टिविटीज़ के लिए यूज़ करते हैं। साथ में बात करें Company के एक और एज की, तो इंडिया के अंदर Company जो है वो बिगेस्ट प्रोड्यूसर है जेनरिक मॉलिक्यूल्स की। कौन-कौन से मॉलिक्यूल्स उसमें हैं? प्रोफेनोफोस, इथियॉन और फोरेट। ये तीन ऐसे यहाँ पे जो जेनरिक मॉलिक्यूल्स हैं जो Company इंडिया के अंदर सबसे बड़ी मैन्युफैक्चरिंग Company है। तो उस हिसाब से बात करें तो Company काफ़ी अच्छा रेंज यहाँ पे प्रोडक्ट का जो वो होल्ड करती है। ऐसी बात करें, सबने एक्सपोर्ट की बात की, तो बात करें Company के ग्लोबल प्रेजेंस की, तो Company इंडिया के अलावा 30 और दूसरी कंट्रीज में भी अपना जो माल है वो एक्सपोर्ट करती है, साथ साथ अपने बिजनेस को ऑपरेट भी करती है। बात करें तो चार Company के ग्लोबल ऑफिस हैं, चार कंट्रीज में Company की फिजिकल प्रेजेंस है, उसमें इंडिया है, जापान है, चाइना है और जर्मनी। यहाँ पे Company के अपने ऑफिस हैं। उसके अलावा बाकी जो कंट्रीज़ हैं जैसे ब्राज़ील है, सऊदी अरेबिया है, यूएसए है, यूके, फ्रांस, यहाँ पे Company अपने माल को जो है वो एक्सपोर्ट भी करती है। तो डोमेस्टिक मार्केट भी Company कैटर करती है और साथ साथ एक्सपोर्ट में काफ़ी अच्छा काम है। अगर हम बात करें Company के ज्योग्राफिकल रेवेन्यू ब्रेकअप, यानी कितना डोमेस्टिक उसको, अ, सेल्स आती है, कितना वहाँ से उसको एक्सपोर्ट से आता है, तो Company को 77% रेवेन्यू जो है वो एक्सपोर्ट की मार्केट से आता है और 23% का जो, अ, रेवेन्यू है वो Company को डोमेस्टिक सेल्स से आता है। यानी कि Company एक्सपोर्ट में काफ़ी अच्छा एक्सपोर्ट यहाँ पे देखें तो रखती है। खाली इंडिया की मार्केट के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं है, इंडिया से 23% में आता है तो बाकी सारी जो अलग अलग कंट्रीज हैं वहाँ से भी Company को काफ़ी अच्छा डिस्ट्रीब्यू-, जो रेवेन्यू है वो मिलता है। ऐसी हम बात करें Company की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ की, Company में कितने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हैं, तो Company में चार मैन्युफैक्चरिंग लोकेशंस हैं जहां पे Company में पांच तो फॉर्मुलेशन की फैसिलिटीज़ हैं और तेरह मल्टी प्रोडक्ट प्लांट्स हैं जहां पे जिनके थ्रू Company अपने प्रोडक्ट्स को मैन्युफैक्चर करती है। तो Company काफ़ी अच्छी जो कैपेसिटी है वो भी होल्ड करती है अपने प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए।
ऐसी बात करें कंपनी के डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क की, तो कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, पूरे इंडिया में फैला हुआ है और एक्सपोर्ट की बात हम कर ही चुके हैं। अगर इंडिया की बात करें तो कंपनी के पास में यहाँ पे 9 जोनल ऑफिस हैं, 28 डिपो हैं, 10,000 के आसपास कंपनी में एक्टिव डीलर्स और डिस्ट्रीब्यूटर हैं और कंपनी 1 लाख रिटेलर्स को भी कैटर करती है जिसके थ्रू कंपनी उन्हें माल बेचती है। और बात करें फार्मर्स की, तो 1 मिलियंस के आसपास जो फार्मर्स हैं उनको कंपनी अपने प्रोडक्ट के थ्रू कैटर करती है। तो कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को बनाती भी काफ़ी अच्छे से है, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ भी अच्छी हैं और साथ साथ डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी कंपनी काफ़ी बढ़िया होल्ड करती है। उसके बाद करें कंपनी के रिसर्च एंड डेवलपमेंट कैपेबिलिटीज़ की, तो जितना भी केमिकल की कंपनीज हैं, प्रोडक्ट्स होते हैं, इसमें काफ़ी ज़्यादा आर एन डी की ज़रूरत होती है अपने प्रोडक्ट्स को अपडेट करने के लिए, मार्केट में आगे रहने के लिए। तो ये कंपनी भी बात करें तो एक रिसर्च इंटेंसिव बिजनेस में है और ये कंपनी भी अपनी रिसर्च को अच्छे से करने के लिए हर साल अपने रेवेन्यू का 3 से 4% पैसा अपनी रिसर्च एंड डेवलपमेंट की एक्टिविटीज़ पे खर्च करती है। उदयपुर में कंपनी के पास में यहाँ पे रिसर्च सेंटर हैं जहाँ पे काफ़ी अच्छी लैब फैसिलिटीज़ हैं, जहाँ पे साइंटिस्ट जो हैं इनके वो इनके प्रोडक्ट्स को और बेटर बनाने के लिए और नए प्रोडक्ट्स को फॉर्मुलेशन को बनाने के लिए लगातार वहाँ पे रिसर्च करते रहते हैं। तो कुल मिला के बात करें तो बिजनेस वाइज काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है, पता है अपने सेक्टर की भी जो है नंबर 1 कंपनी है। कंपनी जो है जेनरिक मॉलिक्यूल्स बनाती है उसमें भी सबसे बड़ी प्रोड्यूसर है। कंपनी का डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी अच्छा है। बाहर की बात करें तो एक्सपोर्ट भी काफ़ी अच्छे से कर रही है। तो बिजनेस वाइज अगर हम देखें तो आज में काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी मेरे को दिखाई दे रही है। दोस्तों अभी तक तो बात हुई कंपनी के बिजनेस प्रोफाइल के बारे में और कंपनी की मार्केट पोजीशन के बारे में। अब हम बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में कि आज के डेट में कंपनी के रेवेन्यू और प्रॉफिट्स कैसे चल रहे हैं, जिससे हमें कंपनी के बारे में और ज़्यादा डिटेल मिल सके। और मैं आपको बता दूं, किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल एनालिसिस करने के लिए मैं पिछले 5 साल का डेटा यूज़ करता हूं, जिससे हमें काफ़ी अच्छे से उसके बारे में नॉलेज मिल जाती है। और सबसे पहला पैरामीटर जो हम कंपनी का चेक करते हैं वो होता है रेवेन्यू। और यहाँ पे देखें तो पिछले 5 साल में लगातार हर साल कंपनी का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है। 2019 के अंदर कंपनी में 2841 करोड़ का रेवेन्यू था, जो कि बढ़ के 2023 में 6500 करोड़ के पास आसपास हो गया है। तो काफ़ी अच्छी ग्रोथ सेल्स में कंपनी पिछले 5 साल में दिखाई है। अगर हम बात करें ग्रोथ के सीएजीआर की, तो कंपनी का 5 साल का सेल्स ग्रोथ जो सी जी आर आ रहा है वो आ रहा है 23%, यानी कि हर साल 23% से कंपनी ने काफ़ी अच्छी ग्रोथ अपनी सेल्स में दिखाई है। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें दिखाई दे रहा है, कंपनी की प्रेजेंस है, कंपनी काफ़ी अच्छे से ग्रो कर रही है, ये हमें क्लियरली दिखाई दे रहा है कंपनी की रेवेन्यू और सेल्स की ग्रोथ से। उसके बाद करें अगले पैरामीटर की, तो अगला हमारा पैरामीटर है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन। यहाँ पे देखें तो पिछले 5 साल से काफ़ी कंसिस्टेंट कंपनी के पास में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है 21%, 22% और 2023 में 24% का। अब कंपनी अपने प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी अच्छे से मेंटेन कर पा रही है। इस समय क्या पता लग रहा है कि कंपनी अपनी जो इनपुट कॉस्ट है, जो प्रोडक्शन कॉस्ट है, उसको काफ़ी अच्छे से हैंडल कर रही है। कंपनी अपनी प्राइसिंग को कॉम्पिटिटिव रख पा रही है, इसीलिए कंपनी अच्छे से अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन भी जो है वो मेंटेन कर पा रही है। उसके बाद बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की, तो यहाँ भी हम देखें तो पिछले 5 साल में कंपनी का हर साल इंक्रीज हुआ है प्रॉफिट और पिछले 5 साल में 3 गुना प्रॉफिट कर लिया है कंपनी ने। 2019 में 410 करोड़ रुपए का प्रॉफिट था, जबकि 2023 में 1230 करोड़ रुपए कंपनी का नेट प्रॉफिट आया है। तो काफ़ी ज़बरदस्त ग्रोथ कंपनी ने अपने प्रॉफिट में भी दिखाई है, सेल्स में दिखाई है। तो दोनों ही पैरामीटर काफ़ी कंपनी जो स्ट्रांगली यहाँ पे आगे बढ़ती दिखाई दे रही है।
उसके बाद करें नेक्स्ट पैरामीटर की, तो नेक्स्ट हमारा पैरामीटर है फ्री कैश फ्लो। यहाँ पे देखें तो पिछले पाँच साल से लगातार हर साल कंपनी में फ्री कैश फ्लो भी अवेलेबल हुआ है। अब फ्री कैश फ्लो क्या होता है, हम क्यों चेक करते हैं? फ्री कैश फ्लो का मतलब है वो पैसा जो सारा कंपनी अपना बिजनेस करने के बाद में, सारे खर्चे करने के बाद में जो पैसा कंपनी के पास फ्रीली अवेलेबल होता है, जिसको एक ओनर या एक इन्वेस्टर अपने घर लेके जा सकता है। अब उस पैसे को, पैसे की जो है बिजनेस को जरूरत नहीं है, उसको हम फ्री कैश फ्लो बोलते हैं। बहुत सारी कंपनी ऐसी होती हैं जो नेट Profit तो कमाती हैं, पैसा कमाती हैं, लेकिन बार बार वो अपना जो है बिजनेस एक्सटेंड करने के लिए, दूसरी एक्टिविटीज़ के लिए पैसा उनको वापस डालना पड़ता है और वो घर पे पैसा नहीं लेके जा सकते हैं, तो वो नेगेटिव फ्री कैश फ्लो या जीरो फ्री कैश फ्लो की कंपनी होती है। लेकिन अगर free cash flow company hold कर रही है, इसका मतलब क्या है, वो कैश को भी अच्छे से मैनेज कर रही है, सारा बिजनेस बिल्कुल प्रॉपरली चल रहा है बढ़िया से। ध्यान देखें तो फ्री कैश फ्लो के हिसाब से भी कंपनी बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के डिविडेंड पे आउट परसेंटेज की, तो पिछले पाँच साल से लगातार हर साल कंपनी ने डिविडेंड भी पे किया है। बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन दस परसेंट बारह परसेंट के आसपास लगभग जो है थोड़ा बहुत कंपनी हर साल अपने जो investors हैं उनको डिविडेंड भी पेमेंट करती है। उसके बाद बात करें अगले पैरामीटर की, तो अगला हमारा पैरामीटर है डेट बाय इक्विटी रेशियो। और डेट बाय इक्विटी रेशियो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। इससे हमें क्लियरली ये पता लगता है कंपनी जो बिजनेस अपना कर रही है उसमें खुद का कितना पैसा लगा रखा है और कंपनी ने लोन लेके कितना पैसा इन्वेस्ट किया है। क्योंकि कोई भी कंपनी अगर ज़्यादा लोन लेती है तो उसको उतना ज़्यादा इंटरेस्ट पेमेंट करना पड़ता है, प्लस कुछ टाइम बाद वो पैसा भी बिजनेस में निकाल के वापस करना पड़ता है। तो अगर कोई भी कंपनी अगर हाई डेट होल्ड करती है तो एक हाई रिस्क कंपनी बन जाती है। लेकिन बात करें PI INDUSTRIES की, तो उसका डेट बाय इक्विटी रेशियो आ रहा है जीरो पॉइंट जीरो टू, यानी कि लगभग जीरो के बराबर है। इन कंपनी ने कोई भी डेट नहीं लिया हुआ है, कोई इंटरेस्ट का बर्डन नहीं है, कोई पैसा वापस करने का बर्डन नहीं है। बहुत ही स्ट्रांगली कंपनी अपने फाइनेंसेस को मैनेज कर रही है। उसके बाद करें नेक्स्ट पैरामीटर की, तो यह है रिटर्न ऑन इक्विटी। और रिटर्न ऑन इक्विटी से नाम से पता लग रहा है कि ये वो पैरामीटर है, इसके थ्रू हम ये पता लगता है कि जो इन्वेस्टर अपना इक्विटी के थ्रू इन्वेस्ट कर रहे हैं कंपनी में, उसके पैसे को कंपनी कितने अच्छे से यूटिलाइज कर पा रही है, कितना अच्छा रिटर्न उस पर जनरेट कर रही है, उसको हम बोलते हैं रिटर्न ऑन इक्विटी। यहाँ पे देखें तो लास्ट ईयर कंपनी का रिटर्न इक्विटी आ रहा है अट्ठारह परसेंट का, और पिछले पाँच साल की भी जो एवरेज है वो भी अट्ठारह परसेंट की है। तो अगर पंद्रह परसेंट से उससे ज़्यादा किसी भी कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी होता है तो उसको काफ़ी अच्छी कंपनी माना जाता है कि हाँ भी ठीक है, कंपनी अपने investors के पैसे को काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज कर रही है, मैनेज कर रही है और काफ़ी अच्छा रिटर्न जनरेट कर रही है। तो रिटर्न ऑन इक्विटी के हिसाब से कंपनी बहुत बढ़िया है। तो कुल मिला के हम सारे फाइनेंशियल देखें तो बिल्कुल एक्सीलेंट फाइनेंशियल होल्ड करती है कंपनी। कंपनी की सेल्स पिछले पाँच साल में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बढ़ी है, Profit अच्छे से बढ़ा है, डेट कोई नहीं है, रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत बढ़िया है, सब चीज़ें अच्छी हैं। तो फाइनेंशियल अगर हम बात करें तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी आज के में ये है। दोस्तों अभी तक हमने बात कर ली कंपनी के बिजनेस प्रोफाइल के बारे में और साथ साथ कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, दोनों चीज़ें हम देखी बहुत ही बढ़िया थी। अब हम बात करते हैं कंपनी की वैल्यूएशन की, ठीक है बाकी सब चीज़ ठीक है, लेकिन हम जो चीज़ें पैसा देना है, खरीदना है, उसकी वैल्यूएशन कितनी आ रही है। ये तो नहीं कंपनी महंगी हो, अच्छी तो हो लेकिन महंगी है या सस्ती है, फिर हम उसके हिसाब से चेक करते हैं कि इसके हिसाब से कंपनी क्या हमें यहाँ पर दिखाई दे रही है। और मैं बता दूं किसी कंपनी की वैल्यूएशन करने के लिए मैं यूज़ करता हूं डिस्काउंटेड कैश फ्लो एनालिसिस। उसके हम कंपनी को फ्री कैश फ्लो को वैल्यू करते हैं। हम बात करें कि फ्री कैश फ्लो वो पैसा है जो कंपनी में फ्रीली अवेलेबल है, असली कमाई वो है, तो उस पैसे के ऊपर कंपनी को वैल्यूएशन करते हैं और फिर हम निकालते हैं कंपनी का क्या प्राइस चल रहा है, किस हिसाब से चीज़ें आ रही हैं, फिर उसमें देखते हैं कि वो ओवर वैल्यूड है या अंडर वैल्यूड है।
यहाँ देखें तो कंपनी जो हमने फ्री कैश फ्लो निकाला था पिछले तीन साल का, वो था 2021 में दो सौ छियासी करोड़ रुपए, 2022 में 192 करोड़ रुपीज़ और 2023 में एक हज़ार एक सौ पचहत्तर करोड़ रुपए। यानी कि तीन साल का हमने एवरेज लिया है, उसका मतलब डेटा लिया है। अब इसका हम एवरेज निकालेंगे क्योंकि अलग अलग डेटा आ रहा है, तो इसका हम एवरेज निकालें तो पिछले तीन साल की कंपनी के फ्री कैश फ्लो का एवरेज आ रहा है साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपये, यानी कि लगभग साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपये हर साल company free cash flow generate कर रही है। अभी साढ़े पाँच सौ करोड़ के हिसाब से जो कंपनी की फेयर वैल्यू बनती है वो होती है सत्ताईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये। यानी कि ऐसी कंपनी जो साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपये हर साल फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है, उस पूरी कंपनी की वैल्यू हो गई सत्ताईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये। सारी एसेट सब चीज़ मिला के पूरी कंपनी अगर हमें खरीदनी है तो सत्ताईस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपये हमें देने होंगे और साढ़े पाँच सौ करोड़ रुपये हर साल फ्री कैश फ्लो हमें मिलना शुरू हो जाएगा। ये इस वैल्यूएशन का मतलब है। अब ये तो होगी पूरी कंपनी की वैल्यू। अब इसको हम निकालते हैं पर शेयर के हिसाब से। तो पर शेयर के हिसाब से देखें तो जो कंपनी की फेयर वैल्यू निकल के आ रही है वो आ रही है अट्ठारह सौ रुपये पर शेयर। यानी कि अगर हम अट्ठारह सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से इस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे तो कंपनी को फेयर वैल्यू पे खरीदेंगे, ठीक है, कंपनी इतना फ्री कैश फ्लो जनरेट करती है तो उसके हिसाब से इतनी इसकी वैल्यू बनती है। लेकिन जैसा हम हमेशा बात करते हैं, अगर किसी भी कंपनी को हम फेयर वैल्यू पे पूरा पैसा देके या ओवर वैल्यू में खरीदेंगे तो हमारा बहुत ज़्यादा रिस्क इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि जो भी हमने डेटा चेक किया, जो भी चीज़ चेक की है, वो सब क्या है, पास रिकॉर्ड है। फ्यूचर में कोई गारंटी नहीं है कि इतना कैश फ्लो आएगा या आएगा या इतनी सेल्स बढ़ेगी नहीं होगा क्या होगा। तो उस चीज़ों में हमारा बहुत ज़्यादा रिस्क इंक्रीज हो सकता है अगर हम कंपनी को फ्री कैश फ्लो में खरीद, मतलब सॉरी फेयर वैल्यू पे खरीदते हैं। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं मार्जिन ऑफ सेफ्टी का कॉन्सेप्ट। मार्जिन ऑफ सेफ्टी का मतलब क्या है कि जो भी कंपनी की फ्री वैल्यू, फेयर वैल्यू आ रही है उसके 50% उसे खरीदने की कोशिश करनी चाहिए। तो जैसे हमने निकाला कंपनी का फेयर वैल्यू अट्ठारह सौ रुपये आया, उसका 50% यानी कि मार्जिन ऑफ सेफ्टी हो गया नौ सौ रुपये। तो अगर नौ सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से इस कंपनी में इन्वेस्ट करेंगे तो हम काफ़ी अच्छे से अपने रिस्क को मैनेज कर लेंगे और साथ साथ कंपनी का जो share price है वो भी काफ़ी सस्ते में हम यहाँ पे खरीद पाएंगे। तो ये तो होगी हमारी बात कि ठीक है, हमें ठीक लग रहा है कि हमें नौ सौ रुपये मिल जाए तो हम पीआई का शेयर खरीद सकते हैं। लेकिन बात होती है एक्चुअल प्राइस की कि आज के दिन कंपनी का क्या प्राइस चल रहा है वो हम चेक करते हैं। तो आज के जो कंपनी का share price आ रहा है वो आ रहा है चौंतीस सौ पिछहत्तर रुपये के आसपास कंपनी के share price जो वो ट्रेड कर रहे हैं। तो इस चौंतीस सौ पिछहत्तर के हिसाब से देखें तो हम जो कंपनी की फेयर वैल्यू निकालती है अट्ठारह सौ रुपये, अट्ठारह सौ से लगभग डबल के आसपास कंपनी का जो share price है वो यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। यानी कि हम बात करें Invesment की तो आज के में Invesment के हिसाब से कंपनी हाईली ओवर वैल्यूड है, अपनी एक्चुअल प्राइस से भी डबल पे जा रही है, जबकि हम उसको लेना चाह रहे थे नौ सौ पे और वो चार गुने प्राइस पे चल रही है अपनी मार्जिन सेफ्टी के हिसाब से और फेयर प्राइस के हिसाब से वो डबल के हिसाब चल रही है। अब हमने सारी एक्सरसाइज कर ली, सब कुछ चेक कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन कंपनी क्या निकली है, ओवर वैल्यूड है। अब हम क्या करें, इसका मतलब ये नहीं कि हमने कंपनी छोड़ देनी है, हमने सब चेक किया है, प्राइस अच्छा, मतलब कंपनी का जो बिजनेस है वो काफ़ी अच्छा है, फाइनेंशियल अच्छे हैं, लेकिन अभी कंपनी क्या है, ओवर वैल्यूएशन में। तो हम क्या कर सकते हैं, हम इस कंपनी को अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं और जैसे ही हमारे प्राइस डिजायर प्राइस के आसपास कंपनी का share price आता है तब हम इसको Invesment के देख सकते हैं।
दूसरी बात, कोई ज़रूरी नहीं है कि हमें इसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है, और बहुत सारी कंपनियां हम अलग अलग कंपनी को चेक कर सकते हैं। जो कंपनी में जो है मार्जिन ऑफ सेफ्टी के साथ मिलेगी उसी कंपनी में इन्वेस्ट करने का फ़ायदा है, क्योंकि अगर हम सस्ता खरीदेंगे तभी हम कल को कुछ कमा पाएंगे। अगर इस पहले से हम ओवर वैल्यूड प्राइस पे जाएंगे और कल को कुछ दिक्कत आ गई तो प्राइस गिरने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो हमें मेनली जो स्ट्रैटेजी बनानी है वो ये बनानी है कि हमें एक लिस्ट तैयार कर रखनी है अपने पास, वॉच लिस्ट, कि ये इस कंपनी है, ये इसका प्राइस है, अगर इस प्राइस के आसपास आएगी तो हम बिल्कुल उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, अदरवाइज फिर हम उसको होल्ड करेंगे और दूसरी कंपनी सर्च करेंगे। दूसरी बात, कंपनी अच्छी है, सब चीज़ अच्छी है, लेकिन फिर भी आप अपना भी एक होमवर्क कीजिए, खुद से चेक कीजिए, हो सकता है कोई चीज़ हमसे बतानी रह गई हो, कोई नेगेटिव पॉइंट हो कंपनी में कुछ हो, और फिर आप अपने हिसाब से उसमें डिसाइड कीजिए कि आपको इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है या नहीं करना है। लेकिन आपको बता दें, कंपनी मैंने आपको डिटेल नॉलेज दे दी है। आशा करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और साथ साथ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.